नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाला है कि howzat एप्लीकेशन आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का full detail A to Z आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। मैं हूं लववीर, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Technical Pindwala। फर्स्ट ही दोस्तों आपको करना, ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर भी मिल रहा होगा, लेकिन आपको प्ले स्टोर वाला एप्लीकेशन बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना। इस एप्लीकेशन के अंदर आप कोई भी पैसा नहीं लगा सकते, कोई भी पैसा आप इस एप्लीकेशन के अंदर जीत नहीं सकते हो। आपको क्या करना, गूगल पर चले जाना। यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल पर चले जाना, howzat यहाँ पर लिख देना। फर्स्टली जो मिले आपको उस पर क्लिक कर देना। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको फर्स्ट नंबर पे मिल रहा होगा डाउनलोड ऐप, तो आपको डाउनलोड ऐप पे क्लिक कर देना। फिर आपको साइन इन अपने mobile number and email ID से आप साइन इन कर सकते हो। अगर आपको पासवर्ड भूल जाता तो भी आप अपने मोबाइल नंबर से साइन इन कर सकते हो इस एप्लीकेशन के अंदर दोबारा। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना, इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब दोस्तों आपको क्या करना कि आपको टीम कैसे बनानी, फटाफट इस एप्लीकेशन का पूरा आपको प्रोसेस बताऊंगा। आपको जो इस एप्लीकेशन की बारीकियां जो आपको नहीं करना वो भी आपको इस वीडियो के अंदर ही बताने वाला हूं। अब दोस्तों आपको क्या करना, जिस भी टीम पे आपको पैसे लगाने हैं, फर्स्टली आपको यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि इस एप्लीकेशन के अंदर टीम कैसे बनाएंगे, टीम को एडिट कैसे करेंगे, कैसे पता चलेगा कौन सा प्लेयर खेल रहा कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा, यहाँ पे पैसे कैसे लगा सकते हैं, कॉन्टैक्ट यो ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, कोई भी कॉन्टेस्ट आपको ज्वाइन करना वो आप कैसे कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको जो टीम पे पैसे लगाने हैं उस पर आपको क्लिक कर देना। नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ज्वाइन की ऑप्शन देखने को मिल रही होगी, लेकिन आपको ज्वाइन पे क्लिक बिल्कुल भी नहीं करना। नीचे आ जाना बॉटम पे, आपको यहाँ पे क्रिएट टीम की ऑप्शन देखने को मिली होगी, आपको क्रिएट टीम पे क्लिक कर देना। दोस्तों यहाँ पे आपको हंड्रेड क्रेडिट मिलेंगे, इसके अंडर रह के ही आपको अपने ग्यारह प्लेयर है, जो इलेवन प्लेयर है वो आपको सिलेक्ट कर लेने हैं। जो भी आपको पता चले कौन सा प्लेयर आज खेल सकता है, अच्छा खेल सकता है, कोई बैट्समैन ज़्यादा स्कोर कर सकता है, कोई बॉलर ज़्यादा विकेट ले सकता है, वही आपको अपनी टीम के अंदर सेलेक्ट करनी है। वो आपको यहाँ पे हंड्रेड क्रेडिट के अंडर रह के ही आपको यहाँ पे अपने इलेवन प्लेयर है जो सिलेक्ट कर लेने। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी टीमें बना ली है। नीचे कंटिन्यू की ऑप्शन है, वो आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। टीम बनाने के बाद आपको एक captain and vice captain select करना होता है, वही आपको कोई भी कर सकते हैं जो आपको पता है ज़्यादा स्कोर कर सकता है, ज़्यादा विकेट ले सकता है, उनमें से आप कोई भी कैप्टन एंड वाइस कैप्टन बना के नीचे सेव टीम की ऑप्शन है वो आप कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि उस टीम पे आपको क्लिक करना है एंड नीचे आपको my team पे चले जाना। अब आपको पता चला कि उस आज कोई प्लेयर नहीं खेला जहाँ वो आपने गलत सेलेक्ट कर लिया, उसको आपको अपनी टीम में नहीं रखना, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एडिट की ऑप्शन देखने को मिलेगी, एडिट पे क्लिक कर देना। यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे रेड कलर यहाँ पे आइकन दिख रहा होगा माइनस का, आपको उस पर क्लिक कर देना, आपका प्लेयर हट जाएगा। उसकी जगह आपको दूसरा सेलेक्ट करना, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने उसकी जगह पे कोई दूसरा प्लेयर यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। आपको हटा के कि दूसरा प्लेयर सेलेक्ट करना, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे प्लेयर है जो सेलेक्ट कर लिया। तो ये मैंने आपको बता दिया। फिर दोबारा आपको क्या करना है, नीचे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना, हटा के वो मैंने आपको बता दिया। अब आपको कैसे पता चलेगा कौन सा प्लेयर खेल रहा कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा। तो दोस्तों जब भी मैच स्टार्ट होगा उसके 35 मिनट या 30 मिनट पहले आपको दोबारा my team पे चले जाना। यहाँ पे रेड एंड ग्रीन आइकन आपको दो मिलेंगे। रेड आइकन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ठीक आपको प्लेयर के नाम के यहाँ पे थर्ड विकेट यहाँ पे आपको दिख रही होगी, तो आपको उसके ठीक रेड आइकन आपको दिख रहा होगा या ग्रीन आइकन आपको दिख रहा होगा। रेड आइकन अगर आ रहा है, आपने प्लेयर सेलेक्ट कर लिया तो आपको उसको प्लेयर को हटा देना, जो ग्रीन वाला वो आपको अपनी टीम के अंदर रखना है एंड कंटिन्यू पे दोबारा क्लिक कर देना, वो आपको पता चल जाएगा। थर्टी फाइव मिनट बिल्कुल भी नहीं होगा, वहाँ आएंगे वो आपको ऑप्शन नहीं मिलेगी। ट्वेंटी फाइव मिनट या ट्वेंटी मिनट या थर्टी मिनट के बीच बीच यहाँ पे जब टाइम देंगे तो वो आपको कर लेनी है यहाँ पे एडिट एंड आपको यहाँ पे दिख जाएगा सिंबल कौन सा प्लेयर खेला कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा। तो वो मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया। अब दोस्तों आपको कॉन्टेस्ट पे कैसे ज्वाइन करना है, आपकी टीम बन गई, यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कॉन्टेस्ट आपको दिख रहे होंगे। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी आपको पैसे लगाने हैं यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड उसकी विनिंग अमाउंट है। अगर आप मैच जीत जाते हो तो आपको इतने पैसे मिल जाएंगे। आपको करना है ज्वाइन पे क्लिक करना है। ज्वाइन पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको ज्वाइन नो पे क्लिक कर देना एंड यहाँ पे देख सकते हैं डिपॉजिट एंड ज्वाइन पे आपको क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका जो कॉन्टेस्ट है ज्वाइन हो जाएगा। अब मैंने आपको बता दिया कि कॉन्टेस्ट को कैसे ज्वाइन करना। अब दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे आपको माई मैच में आपको लाइव दिख जाएगा जो मैच चल रहा होगा। नीचे आपको बॉटम पे फाइव नंबर पे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मोर, तो आपको मोर पे क्लिक कर लेना। अब दोस्तों आपको ध्यान देना जो काम आपको बिल्कुल भी नहीं करना। अब यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ केवाईसी के अंदर आपको क्लिक कर देना। थर्ड नंबर पे आपको केवाईसी मिल रहा होगा, आपको केवाईसी पे क्लिक कर देना। केवाईसी पे जैसे क्लिक करोगे आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे दिख रहा होगा, वो वेरीफाई हो चुका। यहाँ पे एड्रेस वेरीफिकेशन होगा तो वो बिल्कुल भी आपका नोट वेरीफाई होगा, तो आपको उस पर क्लिक करना। आपको अपना आधार कार्ड यहाँ पे सिलेक्ट करना, आधार कार्ड का नंबर फिल करना। फ्रंट एंड बैक साइड की आपको पिक्चर अपने फ़ोन के अंदर पहले ऑलरेडी क्लिक कर लेनी है। वो आपको फ्रंट की जगह फ्रंट एंड बैक की जगह बैक अपलोड जैसे पैन कार्ड में दिखा रहा है, ऐसे पैन कार्ड पे ऐसे आपको आधार कार्ड के अंदर आपको दिख रहा होगा, वो आपको बैक एंड फ्रंट की फोटोकॉपी आपको वेरीफाई करनी है। आपका जो यहाँ पे आधार कार्ड है वो वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अपने फ़ोन के अंदर जो अमाउंट है वो कैसे ऐड करनी है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको ध्यान देना कि आपको कतई भी ऐसा काम नहीं करना जिससे आपको पछतावा हो। ऐड अमाउंट आपको गलती से बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं करनी। यहाँ पे ऑटो फिल हो रहा है, ये कट भी हो जाती है, ये नहीं है कि 500 है तो आपको 500 ही यहाँ पे ऐड करने होंगे। ऐड अमाउंट कभी भी विड्रा नहीं होती, ध्यान देना दोस्तों, ऐड अमाउंट कभी भी विड्रा नहीं होती। अगर आप गलती से फाइव थाउजेंड, टेन थाउजेंड कोई भी अमाउंट ऐड कर देते हो तो वो आपके दोबारा बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं होती। वो सभी फैंटेसिटी क्रिकेट एप्लीकेशन के अंदर ऐसा ही होता है। ये एक रूल है कि ऐड अमाउंट कभी भी विड्रा नहीं होगा, इसलिए आपको अमाउंट उतना ही ऐड करना है जितना आपको यूज़ करना है। यहाँ पे अमाउंट ऐड करने के बाद यहाँ पे PhonePe, Paytm, debit, credit, net banking किसी से भी आप अमाउंट ऐड कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि आपको अपना आधार प्रूफ है कैसे वेरीफाई करना। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना, थर्ड नंबर पे आपको मिल रहा होगा विड्रा। तो आपको जैसे विड्रा पे क्लिक करेंगे तो आपको थर्ड ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेंगी, बैंक, पेटीएम, यूपीआई। आपको फर्स्ट यही रखना है कि आप घर में से भी किसी का यूज़ कर सकते हो। आपको फर्स्ट यही रखना है कि आपको अपना यहाँ पे बैंक खाते में ही यहाँ पे जो अमाउंट है, विनिंग अमाउंट है, आपको अपने बैंक खाते में ही ट्रांसफ़र करनी है। पेटीएम, यूपीआई से बिल्कुल भी नहीं करनी। मैंने दोस्तों काफ़ी बार पैसे विड्रा किए है, मैंने अपना दोबारा ये मैंने अभी इंस्टॉल ही किया, मैंने दूसरा अकाउंट यहाँ पे ओपन नहीं किया। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, यूपीआई से अगर करते हो, पेटीएम से करते हो, पाँच बार करते हो तो आपके तीन बार पैसे बैंक खाते में जाएंगे, दो बार यहाँ से कट भी हो जाएंगे, आपके बैंक खाते में भी ट्रांसफ़र नहीं होंगे। जो वीडियो देख रहे हैं उनको पता होगा, कईयों को कईयों को ऐसा हो चुका होगा कि अगर वो पेटीएम से या यूपीआई से पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, पाँच में से तीन बार जाते हैं, दो बार यहाँ से भी कट हो जाते हैं, आपके बैंक खाते में भी नहीं होते। सेवन डे वर्किंग बीत जाने के बाद भी आपके पैसे बैंक खाते में नहीं आते। लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे बैंक खाते में फर्स्ट आपको प्रेफर देना है, बैंक खाते में ही देना है। जब भी आपको अपनी विनिंग अमाउंट अपने बैंक खाते में ट्रांसफ़र करनी है तो आपको यही करनी है। यहाँ पे आपको अमाउंट जितनी ट्रांसफ़र करनी है वो आपको फिल करनी है। यहाँ पे आपको अपना बैंक का अकाउंट नंबर आपको फिल करना है, जो भी आपका अकाउंट नंबर हो। आईएफएससी कोड आपको आपकी पासबुक के फ्रंट पेपर पे मिल जाएगा, bank account and IFSC code वो आपको मिल जाएगा। वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो आपके पाँच दिन वर्किंग डे के अंदर ही आपके पैसे आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको मैंने बता दिया कि आपको पैसे कैसे विड्रा करने हैं, वो मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया। पैसे कैसे ऐड करने हैं वो भी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर ही बता दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं विड्रा पे जैसे क्लिक करोगे तो आपको यही ऑप्शन दिखेगी, आपको बैंक खाते से ही ट्रांसफ़र करने हैं। आप।